शिमारू उमंग पे शुरू हुआ लाश्ट वीक नया शो जिसका नाम है किसमत की लकीरों से इस शो को लेके अब फाइनल हो चुका है एक सब्ता जिसके बाद फैंस का रियक्शन क्या है फैंस इस शो को किस तरीके से ट्रीट कर रहे हैं और क्या ये शो अपने पहले वीक में फ्लॉप साबित हुआ है या हिट आई आज के इस वीडियो में आपके साथ भी शेर करते हैं शो से जुड़े हुए कुछ ऐसे अंटोल्ड तथ हैं जो शायद आपको जानना बहुत जरूरी है तो इस वीडियो का आप पूरे एंड तक जरूर देखना किसमत की लकीरों से ये रश्मी शर्मा का एक नया शो है जिसको शिमारू उमंग पे पहली बार टेलीकास्ट किया गया है वैसे शिमारू मंग पे आने वाला ये कोई ऐसा फैमिली ड्रामा शो होगा जो की पहली बार आ रहा है इसके उपर शिमारू मंग पे ऐसा कोई नया शो नहीं है जो अभी फिलहाल आपको देखने को मिलता है इस शो को लॉंच होने के बाद फैंस में जादा तर एक्साइटमेंट देखा जा रहा है ये रश्मी शर्मा का शो कैसा होगा क्योंकि रश्मी शर्मा के अब तक की बहुत सारे शो हैं जो सूपर हिट रहे हैं और आज भी लॉंच रणिंग शो बने हुए हैं वैसे इस शो की अगर हम बात करें तो जहांपे वरुन शर्मा शैली प्रिया पांडे इसके साथ साथ अभिशेक सिंग पठानिया जैसे एक्टर आपको देखने को मिले तो सुमिती सिंग भी आपको इस शो में फीमेल लीड रोल प्ले करती हुई नजर आई दो बेहनों की कहानी दो भाईयों की कहानी एक ऐसी कहानी जहांपे दो कपल्स को यानि की चार जोडियों को आपको दिखाया गया और इसको फैंस ने यकीन मानिये हाथो हाथ लिया फैंस का मानना है तो ये मानना है कि इस शो में कुछ हद अब तक जो स्टोरी है वो ससुराल सिमर का सीरियल से मिलता जुलता है और कुछ लोगों का ये मानना है कि एक यूनिक स्टोरी है और शिमारू मंग पे इस तरीके के शो जरूर आना चाहिए कुछ लोग का तो ये शो के लिए तो ये शो बीते सपता में ही अपना फेवरेट लेकिन अब तक ऐसा, इस shoe का जो रियक्षन है, शो को लेकि वो बहुत यूनिक रहा है, और एक डिसेंट रहा है अगर देखा है, तो आप अपना opinion हमारे साथ जरूर शैर करना कि ये shoe आपको कैसा लगा है, मैं genuine यून ली जानना चाहूंगा आपका point of view और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगाए तो इस वीडियो को like, share और subscribe किजिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाबाई